नमस्कार दोस्तों, मैं अंशुल, मैं आप सभी का अपने चैनल Tech and Target पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटिंग होने वाला है क्योंकि आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं ऑल अबाउट Cognizant internship. हाँ दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको कॉग्निजेंट की इंटर्नशिप के बारे में बहुत कुछ बताने वाला हूँ, बट दोस्तों ये पार्ट वन है। हाँ दोस्तों, कॉग्निजेंट के बहुत सारे क्वेश्चन हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप लोगों को पूछनी है और जाननी है। तो दोस्तों हमने पार्ट वन और पार्ट टू में इसको डिवाइड किया है। दोस्तों आज हम अपलोड करेंगे पार्ट वन और दूसरे दिन दोस्तों अपलोड हो जाएगा पार्ट टू। तो दोस्तों हमारे चैनल पर बने रहिएगा। दोस्तों एक बात और, वीडियो को आगे बढ़ने से पहले मेरी बस आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Tech and Target को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों Tech and Target को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी कर दीजिए। और दोस्तों इस वीडियो में हम एक टारगेट सेट कर रहे हैं थाउजेंड लाइक्स का। हाँ दोस्तों, इस पे जल्दी से जल्दी थाउजेंड लाइक्स भी पूरे कर दीजिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम डिस्कस करने वाले हैं cognizant internship में why they are conducting internship. भाई ये इंटर्नशिप कंडक्ट ही क्यों करवा रहे हैं? दोस्तों ये सिर्फ कॉग्निजेंट की बात नहीं है, अगर हम कोई भी कंपनी देखें एक्स वाई जेड, भाई वो इंटर्नशिप कंडक्ट ही क्यों करवाती है। मैं आपको इसके आंसर दिखाने से पहले आपको एक चीज बता दूं कि देखो होता क्या है, basically IT and non IT, IT बच्चे जो प्लेस हो जाते हैं नवंबर में और जिनकी ज्वाइनिंग होती है मई में, यार हम लोग ना प्लेस होने के बाद बहुत फ्री हो जाते हैं, लाइक like, सब कुछ भूल जाते हैं, सी पाइथन जावा क्या होती है, हम बहुत फ्री रहते हैं क्योंकि एक बार प्लेस्ड होने के बाद। तो दोस्तों कहीं ना कहीं इंटर्नशिप इसलिए करवाई जाती है, वो भी तीन चार महीने पहले या तीन से छः महीने पहले, जिससे बच्चा जो टेक्नोलॉजी है उस पर ध्यान दे या फिर जो काम हो रहा है उसको ध्यान दे कि क्या काम होता है, कैसे उस पर रहे, अटैच कैसे रहे। लाइक अगर हम आईटी के बच्चों की बात करें जो सीएस ब्रांच के होते हैं वो तो मेनली कर लेते हैं, बट नॉन आईटी की अगर हम बात करें भाई वो आईटी कंपनीज में प्लेस तो हो जाते हैं बट वो पे अप नहीं कर पाते हैं। मतलब मीन्स जो आईटी के बच्चे जैसे होते हैं उनके जैसे नहीं कर पाते पेस्ड अप, तो उनके लिए दोस्तों मेनली इंटर्नशिप होती है। आईटी स्टूडेंट्स के लिए भी होती है, बट कहीं ना कहीं इनका फोकस नॉन आईटी स्टूडेंट्स पर ज्यादा होता है। दोस्तों interns spend certain training hours across core skills. हाँ दोस्तों आपको मौका मिलता है जो कोर स्किल्स होती है उसमें टाइम स्पेंड करने का। बाकी दोस्तों आपको बहुत अच्छी ट्रेनिंग मिलती है। दोस्तों एक बात मैं पर्सनली बता दूं, जितनी आपने अच्छी पढ़ाई अपनी यूनिवर्सिटी में नहीं की होगी, जितने अच्छे आपके जो टीचर्स हैं, प्रोफेसर्स हैं, जितने अच्छे ट्रेनर्स आपके कॉलेज में नहीं होंगे दोस्तों, उतने अच्छे ट्रेनर्स दोस्तों कंपनी के ट्रेनर्स होते हैं। लाइक मानोगे नहीं, कोई भी कंपनी ले लो यार एक्स वाई जेड, उनके जो ट्रेनर्स होते हैं ना वो सच्ची बहुत अच्छे होते हैं। मीन्स आपकी बहुत अच्छे से हेल्प करते हैं और आप खुद भी रियलाइज करने वाले हो भाई जितना मैंने कॉलेज में नहीं सीखा उतना मैं यहाँ सीख जाऊंगा तीन से छह महीने के अंदर। नेक्स्ट है दोस्तों, before joining you will get in touch with various skills that are used in Cognizant. हाँ दोस्तों मेनली जो इनका मकसद होता है, एम होता है, वो यही होता है भाई कॉग्निजेंट ज्वाइन करने से पहले आप कुछ स्किल सीख जाओ जो कॉग्निजेंट में मेनली यूज होती है। अब भाई सपोज करो आपको पाइथन आती है, अब सबको मालूम है भाई जिसको एक भी लैंग्वेज आती है वो दूसरी लैंग्वेज में स्विच आसानी से कर सकता है। अब कॉग्निजेंट में जावा यूज होती है सपोज करो, तो भाई कॉग्निजेंट आपको तीन से छह महीने जावा सिखाएगा, आप जावा अच्छे से सीख जाओगे क्योंकि आपको पाइथन अच्छे से आती है। तो कहीं ना कहीं वो आपको जो जो स्किल्स इनकी रिक्वायर्ड होती है, जो जो स्किल जरूरी होती है, तो उसको आपको फैमिलियर करवाते हैं दोस्तों। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, भाई internship लेने का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है कि कैसे हमें कॉग्निजेंट की internship मिलने वाली है। दोस्तों एक बात और, everyone who accept the Cognizant offer letter. दोस्तों आप सभी के यहाँ ऑन कैंपस ड्राइव हुई है कॉग्निजेंट की, अगर आप सभी उसमें सेलेक्ट हुए उसके बाद आपके पास एक ऑफर लेटर आया है internship का, मीन्स ऑफर लेटर आया है प्रॉपर, उसको अगर आपने एक्सेप्ट किया है तो दोस्तों आप एलिजिबल हो कॉग्निजेंट की internship के लिए। अब दोस्तों नेक्स्ट है what is CSD. भाई ये सीएसडी क्या है? Internship तो बहुत हो गया कॉग्निजेंट का और हम सब जान भी रहे हैं internship होता गया, बट अब ये सीएसडी कहाँ आ गया, हमने तो कोई और कंपनी में सुना ही नहीं है। दोस्तों CSD is an alternative. If you do not want to opt for internship then you must proceed with CSD, continuous self development. हाँ दोस्तों, अगर आपको internship नहीं करनी है कॉग्निजेंट में तो दोस्तों एक ऑल्टरनेटिव है जो कॉग्निजेंट प्रोवाइड करी है, जो कि है सीएसडी, जहां दोस्तों कहीं ना कहीं CSD is a self guided learning. In this you will be required to learn from the online platform. हाँ दोस्तों, आपको ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स के लिंक दे दिए जाएंगे, वहां से आपको अपने आप तैयारी करनी पड़ेगी और अपने आप सीखना पड़ेगा। दोस्तों एक बात और बता दूं, अगर आप मुझसे पूछोगे कि क्या ज्वाइन करना चाहिए सीएसडी या internship, मैं भाई प्रेफर करने वाला हूं internship, क्योंकि अगर आप देखोगे ऑनलाइन भी और या फिर सीनियर से बात करोगे तो वो खुद बोलेंगे कि कॉग्निजेंट खुद चाहता है कि हमारा जो कैंडिडेट है वो internship में ही सीखे, क्योंकि यार internship में आपको लाइव डाउट सीख, लाइव डाउट पूछने का मौका मिलेगा, मींस अपने डाउट्स डेली बेसिस पर पूछोगे। सीएसडी में क्या है, आपको लिंक्स मिल जाएंगे, वहां आपको ऑनलाइन लर्न करना होगा या फिर आपको ये रिकॉर्डेड लेक्चर्स दे देंगे। तो दोस्तों ध्यान रखिए, अगर हो सके तो internship ही ज्वाइन करिएगा कॉग्निजेंट की। Internship और CSD is for both IT and non IT students. भाई जो internship प्रोवाइड कर रहे हैं दोनों के लिए है, सिर्फ आईटी स्टूडेंट्स के लिए भाई, क्योंकि नॉन आईटी तो अभी भी घबरा रहे हैं ना कहीं ना कहीं। एक तो भाई हम आईटी की कंपनी में हो गए, अब ये internship हमको मिलेगी या नहीं मिलेगी, भाई घबराओ मत, internship सबके लिए, तो घबराने की बिल्कुल भी बात नहीं है। IT as well as non IT, और मेनली फोकस इनका नॉन आईटी स्टूडेंट्स पर ही होता है internship के टाइम पर, क्योंकि आप लोग यार बहुत पहले प्लेस हो जाते हो और उसके बाद आप जो तैयारी करते हो सीएस ब्रांच के सब्जेक्ट्स की, वो भी आप सिर्फ प्लेसमेंट टाइम पर करते हो, आप पहले से नहीं करते। तो कहीं ना कहीं आप इन लोगों का फोकस भी नॉन आईटी स्टूडेंट्स पर ज़्यादा होता है। When will intern be joining as full time employee? भाई इंटर्न कब फुल टाइम मिलने वाला है कि अब सपोज करो भाई, एक तो होता है कि भाई हमारी फुल टाइम कब होगी, कुछ लोग बोलते हैं भाई एक महीने की internship कर ले, दो महीने की कर ले, भाई कुछ तो होगा ना स्पेसिफिक क्राइटेरिया।
Based on performance during internship and the demand from business your on your onboarding will be done. हाँ दोस्तों, बहुत जगह क्या होता है, कहीं ना कहीं हमें तीन महीने छः महीने तो दोस्तों मैक्सिमम होती है इंटर्नशिप, एक साल भी बोल सकते हैं, बट दोस्तों कहीं ना कहीं दो साल खिंच जाते हैं। उसका मैं आपको रीजन बता दूं भाई, होता क्या है, कॉग्निजेंट में सपोज करो ऑलरेडी बहुत सारे एम्प्लॉयज काम कर रहे हैं और उनको उसकी रिक्वायरमेंट नहीं है, तो दोस्तों कॉग्निजेंट आपको इंटर्नशिप पर ही रखने वाला है। बट दोस्तों अगर कॉग्निजेंट पर अगर आप इंटर्नशिप में बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हो और कहीं ना कहीं डिमांड भी है कॉग्निजेंट ऑफिस से, हेडक्वार्टर से कि भाई हम लोग को एम्प्लॉयज चाहिए, कैंडिडेट चाहिए, तो आपको कर दिया जाएगा दोस्तों ऑनबोर्ड। और दोस्तों मेन जो होता है वो यही होता है, अगर आपकी परफॉर्मेंस अच्छी है इंटर्नशिप के टाइम पर तो ये सोच लीजिए यार आप जल्दी से जल्दी ऑनबोर्ड हो जाइएगा। मेरी बस आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है, जितना जल्दी ऑनबोर्ड होगे उतना जल्दी आपको फायदा मिलने वाला है दोस्तों। ड्यूरेशन ऑफ इंटर्नशिप प्रोग्राम, भाई हमारा पूरा का पूरा ड्यूरेशन क्या रहने वाला है इंटर्नशिप प्रोग्राम का, आप सभी कंफ्यूज हो क्योंकि मैं लास्ट स्लाइड में बता रहा हूँ कि भाई जितनी जल्दी हम अपना अच्छे से परफॉर्म करेंगे उतनी जल्दी ऑनबोर्ड हो जाएगा। भाई कुछ तो स्पेसिफिक, हाँ दोस्तों एटलीस्ट मिनिमम समझ लीजिए तीन महीने की तो आपकी इंटर्नशिप होने वाली है, क्योंकि ये एज अ कैंडिडेट को भी एटलीस्ट तीन महीने में चेक करेंगे उसकी एबिलिटी क्या है, क्योंकि इतनी जल्दी किसी भी कैंडिडेट को जज करना सही नहीं है। तो आपको तीन महीने का टाइम दिया जाएगा, उसमें आपको अच्छा परफॉर्म करना है। अगर आप तीन महीने में अच्छा परफॉर्म करते हो तो आप ऑनबोर्ड कर दिए जाओगे, अदरवाइज दोस्तों आपकी इंटर्नशिप सिक्स मंथ तक भी खींची जा सकती है। और दोस्तों सबसे अच्छी बात क्या है, आपको इंटर्नशिप का जो मौका मिल रहा है वो आपके एट सेमेस्टर में ही मिल रहा है। अब होता क्या है, एट सेमेस्टर के बाद ज्वाइनिंग आती है तो दोस्तों कहीं ना कहीं हमारा जो ट्रेनिंग का पीरियड होता है हम सभी को मालूम है उसमें स्टाइपेंड कम होता है, तो स्टाइपेंड कम मिलता है। आप खुद सोचिए एट सेमेस्टर में आप अपने कॉलेज के साथ कमा भी रहे हो, कुछ ना कुछ अर्न भी कर रहे हो, सीख भी रहे हो, और जैसे ही आपका एट सेमेस्टर ओवर हो रहा है उसके बाद दोस्तों आपको फुल टाइम अपॉर्चुनिटी मिल रही है, जहां दोस्तों आपको सैलरी भी आपकी अच्छी होने वाली है और आपको फुल टाइम जल्दी से जल्दी मिल भी जाएगा। क्योंकि अगर हम बाकी कंपनीज की बात करें वहां तो अभी तक ऑफर लेटर ही नहीं आया या फिर कुछ मालूम ही नहीं है कि भाई कब क्या डेट आने वाली है। तो दोस्तों कहीं ना कहीं कॉग्निजेंट में आप सभी को बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी मिल रही है। Training will be done from Monday to Friday 9 A M to 6 P M. हाँ दोस्तों आपकी ट्रेनिंग होने वाली है नाइन आवर्स की, that is 9 A M to 6 P M. और दोस्तों मंडे टू फ्राइडे चलने वाली है। अब आप पूछोगे भाई सैटरडे संडे फ्री है ना, भाई रुक जाओ, देखो सैटरडे का मैं बता देता हूं आप सभी को। सैटरडे देखो मेनली कंपनीज में क्या होता है, मतलब हमेशा हर मैनेजर बोलेगा जैसे आप इंटर्नशिप ज्वाइन करोगे कि भाई तुम सैटरडे को काम करोगे, आपकी मर्जी है। बट मैं आपको सच्चाई बता दूं, सैटरडे को कभी-कभी ये लोग लाइव डाउट सेशन रख लेंगे, डाउट सेशन रख लेंगे या फिर कोई असाइनमेंट दे दिए जाएंगे, तो कहीं ना कहीं दोस्तों आपका सैटरडे इन चीज़ों में भी जा सकता है। बट हाँ दोस्तों संडे आपको बिल्कुल फ्री मिलने वाला है, बट कोशिश कीजिएगा, मैं तो अभी से बोल रहा हूँ एट सेमेस्टर है, कॉलेज का काम कर रहे हो तो ट्राई कीजिएगा अपना आराम से सैटरडे भी स्पेंड कीजिए, लाइव से लाइव डाउट्स पूछिए या फिर जो भी असाइनमेंट दे रहे हैं उसको सॉल्व कीजिए दोस्तों। लोकेशन फॉर Internship, सभी एक्साइटेड है यार, बहुत टाइम से घर पर बैठे हम जा कहाँ रहे हैं हम ये तो बताओ Internship के लिए। भाई Internship will be online. हाँ दोस्तों, वर्चुअल मोड में आपकी पूरी की पूरी Internship होने वाली है। स्टाइपेंड During Internship, आपका स्टाइपेंड क्या होने वाला है Internship के टाइम पे? तो दोस्तों ट्वेल्व थाउजेंड मिल रहे हैं आपको हर महीने Internship के टाइम पर। Stipend will be paid after tax deduction only. हाँ दोस्तों, बारह हजार तो आपको मिलने ही मिलने हैं, जो भी इससे कुछ ज्यादा था इन लोगों ने टैक्स काट लिया है। मीन्स आप कहीं ना कहीं बहुत दुखी होंगे, बट यार बारह हजार मिल रहे हैं, एट सेमेस्टर में मिल रहे हैं, सीखने को मौका मिल रहा है, ये सब सोचिए, अच्छी चीजें सोचिए कि सबसे बड़ी बात क्या है, आपका जो Internship है वो एट सेमेस्टर में कंडक्ट करवाई जा रही है। There is nothing extra apart from this stipend. अगर आप सोच रहे हो कि आपको और कुछ बोनस मिलने वाला है इस स्टाइपेंड के अलावा, तो भाई ऐसा कुछ भी नहीं है। तो भाई इस बारह हजार में आपको अपना पूरा का पूरा महीना निकालना है। और यार ये बात सोचिए ना, पहले तो कुछ नहीं कमा रहे थे, अब तो बारह हजार मिल रहे हैं, तो इसमें दोस्तों कहीं ना कहीं बहुत अच्छी बात है। Salary will be credited in your personal bank account. हाँ दोस्तों, आपके पर्सनल बैंक अकाउंट में क्रेडिटेड हो जाएगी। जो भी इन लोगों ने आपको बैंक अकाउंट बोला होगा वहां आपको अपना बैंक अकाउंट खुलवाना है और उसकी डिटेल्स आपको देनी है कंपनी में, और आपकी सैलरी क्रेडिटेड हो जाएगी हर महीने के आखिरी दिन में। दोस्तों interns will be map to different technologies. भाई सबका क्वेश्चन होता है, भाई एक बात बताओ, आज पूरे दुनिया की ना, पूरे इंडिया की कोई ऐसी कंपनी नहीं है जिसमें हम चाहते हो, सपोज करो मैं ऐसा इंडिविजुअल अगर एक कंपनी ज्वाइन कर रहा हूं, मैं चाहता हूं भाई मुझे इसमें काम करना है, मुझे उसमें काम नहीं मिलने वाला। मतलब interns will be map to different technologies. Yes भाई, अगर मैं चाहता हूं मुझे उसके साथ काम करना है, ऐसा कुछ नहीं है। They will be mapped on the basis of skill and knowledge, performance in test और दोस्तों इंटरव्यू कंडक्टेड। हाँ दोस्तों, जब आपकी ऑन कैंपस ड्राइव हो रही थी, जो आपने इंटरव्यू दिए थे उसके बेसिस पर भी जज किया जाएगा। बट दोस्तों कहीं ना कहीं ये समझ लीजिए आपके जो टेस्ट कंडक्ट करवाए जाएंगे या फिर जिस तरीके से आप डाउट पूछते हो और दोस्तों आपकी परफॉर्मेंस जो Internship पे रहने वाली है सोलली दोस्तों उसी पर डिपेंड रहने वाला है आपका डिपार्टमेंट, क्योंकि जितना अच्छा आप परफॉर्मेंस परफॉर्म करोगे उतनी जल्दी आपको प्रोजेक्ट्स भी मिलेंगे और उतना ही अच्छा दोस्तों आपको डिपार्टमेंट भी मिलने वाला है। और कहीं ना कहीं दोस्तों आप ये समझ लीजिए आपको अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है ग्रो करने की। तो मेरी बस आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है, स्टार्टिंग के तीन से छह महीने जितनी मेहनत हो सकी है दोस्तों कर लो, सैटरडे को भी दोस्तों मेहनत कर लीजिए। तो दोस्तों ये था पूरा पार्ट वन जो हमने डिस्कस कर लिया है Cognizant Internship का। तो दोस्तों जल्दी मैं अपलोड कर दूंगा Cognizant Internship Part 2, तो दोस्तों उसको भी देखना मत भूलिएगा। दोस्तों फिर से बता दूं, इसमें हमने एक Target रखा है थाउजेंड लाइक्स का, तो दोस्तों उसको जल्दी से जल्दी पूरा भी कर दीजिए। दोस्तों अब मैं आप सभी को अपने चैनल के बारे में कुछ बता दूं, Tech and Target के बारे में। दोस्तों हम अपने Tech and Target चैनल पर डेली बेसिस पर job updates, internship updates, interview experience of different companies. हाँ दोस्तों, हमने अपने चैनल पर Cognizant के भी बहुत सारे इंटरव्यू एक्सपीरियंस डाल रखे हैं जो कि आप देख सकते हो हमारे चैनल पर। बाकी दोस्तों हम आपको इंटरव्यू टिप्स भी देते हैं, बाकी हम फ्री कोर्सेज, फ्री सर्टिफिकेशन के बारे में भी हम दोस्तों हम अपने चैनल पर बताते रहते हैं।
अगर दोस्तों आपका कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, मैं आपका डाउट जल्दी से जल्दी सॉल्व करने का ट्राई करूंगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मैं जल्दी मिलता हूं अपनी नई वीडियो में अपने नए टेक अपडेट के साथ। जब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।